नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के इस यूट्यूब चैनल पे। और आज एक और अहम इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लेकर के आए हैं। This video is regarding e-counselling process. जैसा कि आप जानते हैं, first round of e counselling process has been completed और अब कुछ क्रूशियल डेट्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना है। उसके साथ साथ क्या स्टेप्स आगे लेने हैं उनके बारे में भी हम आज जानकारी देंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो e-counsiling की प्रोसेस थी, जिसमें रजिस्ट्रेशन से लेकर के चॉइस फिलिंग का काम करना था, वो फिफ्टींथ मार्च से स्टार्ट हो चुकी थी। ये प्रोसेस बहुत एक्सटेंशन होने के बाद थर्टी फर्स्ट मार्च तक पूरी कर दी जानी चाहिए थी। उसके बाद जैसा कि आप जान रहे हैं कि प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपकी चॉइसेस के हिसाब से आपको सीट एलोकेट होनी है और ये तारीख थी नाइन्थ ऑफ अप्रैल, यानी कि अभी तक राउंड वन की e-counsiling से रिलेटेड आपके सामने सारे रिजल्ट्स आ चुके होंगे, जिसमें आपको पता होगा कि आपकी चॉइस का sainik school आपको मिला है या नहीं। तो सबसे पहले जिन लोगों को उनकी चॉइस के sainik school अलॉट हो चुके हैं, अब उनको 12 अप्रैल तक अपनी एक्सेप्टेंस रजिस्टर करनी है। This is the last date for accepting allotted schools और इसके बाद आपकी वेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्यूमेंट्स की प्रोसेस 15 अप्रैल तक पूरी हो जानी चाहिए। Last date for documentation and fee submission is twenty seventh of April. कुल मिलाकर के ये कुछ क्रूशियल डेट्स हैं जिन पे आपको अभी से काम करना ज़रूरी है, because नाइन्थ ऑफ अप्रैल गुजर चुकी है। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ जिन्हें अपनी चॉइस के sainik school मिल चुके हैं, लेकिन क्योंकि आप जानते हैं कि आपने इसमें बहुत सारे सैनिक स्कूल्स की चॉइसेस दी थी और ऐसा अक्सर होता है कि जो आपकी लास्ट प्रेफरेंसेस होती हैं उनको लेकर के आप थोड़े सशंकित रहते हैं, यानी कि आप चाहते नहीं हैं कि वहाँ एडमिशन हो, या फिर आप चाहते हैं कि उससे थोड़ा ऊपर की जो लिस्ट थी, मैं sainik school था, उसमें आपको sainik school अलॉट हो जाए। तो जिन बच्चों को उनकी मन मर्जी का sainik school नहीं मिला है उन लोगों को क्या करना चाहिए, उसके लिए मैं आपके सामने एक <clears throat> छोटा सा उदाहरण प्रस्तुत कर रहा हूँ। अगर आपकी जो कट ऑफ लिस्ट है उसके आसपास या कहूँ उससे अच्छे मैक्सिमम मार्क्स आपको मिले हुए हैं, suppose out of 300 if you are scoring 250, 240 इस रेंज में, तब तो आपको सेकेंड राउंड के लिए ज़रूर कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि सेकेंड राउंड की e-counsiling जब भी शुरू होगी, मोस्ट ऑफ, मोस्ट प्रोबेबली 27 अप्रैल के बाद वो शुरू होगी, तब तक आपको वेट करना चाहिए। देखिए, e-counsiling की प्रोसेस में राउंड वन क्लियर होने के बाद भी चांसेस बचे रहते हैं कि आपको अपनी पसंद के sainik school अलॉट हो जाएं। फर्स्ट चॉइस का नहीं तो सेकंड, सेकंड नहीं तो टॉप फाइव जो आपने चॉइसेस रखी हैं उनमें से कोई एक sainik school आपको मिल जाए। तो ऐसे बच्चों को जिनके अच्छे मार्क्स हैं उनको राउंड वन में अगर उनकी फर्स्ट चॉइस का स्कूल अलॉट नहीं हुआ है तो they can wait for the round two if they are scoring a good score.
लेकिन जहाँ इन बच्चों की मैं बात कर रहा हूँ, उसके अलावा इनसे कम मार्क्स वाले जो बच्चे हैं उनको अगर कोई sainik school अलॉट होता है तो इट्स योर डिसीजन. मुझे लगता है कि आपको राउंड वन में जो sainik school अलॉट हुआ है वो आपकी प्रायोरिटी लिस्ट में से ही है, इस लिहाज से आपको उस sainik school को अभी चूज़ कर लेना चाहिए। राउंड टू के लिए अगर आप वेट करते हैं तो मे बी हो सकता है it was a, it was proven as a gamble. उस तरीके से आपको अपना ध्यान देना है। सबसे पहले अपने मार्क्स देखने हैं और e-counsiling का रिजल्ट जो आया हुआ है उस पर ध्यान देना है। तो जिन बच्चों का भी राउंड वन में क्लियर डिसीजन बन चुका है कि उन्हें इस sainik school में जाना है जहां उन्हें अलॉटमेंट मिला है, उनको अब कार्रवाई शुरू कर देनी चाहिए और बारह अप्रैल का वेट नहीं करना चाहिए। और जिन बच्चों को राउंड टू के लिए मैंने सजेस्ट किया है उन्हें सत्ताईस अप्रैल तक अपने माइंड क्लियर कर लेना चाहिए कि कौन-कौन से sainik school हैं। If those school, Sainik schools were allotted to them after the round one, then उनको इन स्कूल्स के लिए ट्राई करना चाहिए। तो इस तरीके से आपको इस e-counsiling प्रोसेस के इस अगले पड़ाव में एंटर करना है, या फिर पहले पड़ाव को जिन्होंने पार कर लिया है उन्हें अपनी अब एडमिशन प्रोसेस में जो भी चीज़ें होनी है उनको टाइमली कर देना है। ऑन दैट नोट आज का वीडियो यहीं पर मैं समाप्त करता हूँ। आगे इस प्रोसेस से जुड़ी हुई जो भी जानकारियाँ होंगी वो टाइम टू टाइम हम शेयर करते रहेंगे। And all the best to all of you.